Hello everyone, good morning to all of you and welcome to my channel Logic Pathshala. So आज के इस video में हम करेंगे 19th of june 2020 की इम्पॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चन। देखिए, हम एक video में सिर्फ ओनली 10 क्वेश्चंस करते हैं, लेकिन ये 10 क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो video को बिल्कुल स्किप ना करें। आप रोज़ एक टारगेट फिक्स करें कि आपको डेली मॉर्निंग में current affairs की एक video ज़रूर देखनी है। सो गाइस, video का जो Pdf file का लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा और आज आपको video में कुछ अलग ही देखने को मिलेगा। सो उसके लिए आप video ज़रूर पूरा देखें। अच्छी लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सो चलते हैं गाइस, फिर से एक स्माइल के साथ हम अपनी आज की video शुरू करते हैं। देखते हैं भाई आज हमारे साथ क्या-क्या खास होने वाला है और कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन आपको के सामने नज़र आ रहा होगा। सो आपको पता ही चल गया होगा आज हमारे क्वेश्चंस जो हैं वो इंग्लिश एंड हिंदी दोनों में हैं। एक किसी स्टूडेंट से मुझसे बोला था कि मैम प्लीज़ इंग्लिश में भी क्वेश्चंस को करें, तो आज से हम क्वेश्चन को इंग्लिश में भी जो है वो यहाँ पे मैं आपके लिए नोट डाउन कर दूंगी। सो देखिए, हमारे पास फर्स्ट क्वेश्चन है कि किसने world stars Sharjah online international शतरंज चैंपियनशिप का खिताब जीता है? Who won the title of World Star Sharjah Online International Chess Championship? English में आप पढ़ सकते हैं खुद अपने आप, ठीक है। सो, इस क्वेश्चन का जो आंसर है वो ऑप्शन नंबर सी है, ग्रैंड मास्टर शखियार मामेदिरोव इनका नाम है। बहुत अटपटा सा नाम है, बट आप ये ध्यान रखना इनका नाम। इन्होंने अभी हाल ही में world stars Sharjah online international शतरंज चैंपियनशिप जीती है। उन्होंने 10 राउंड में से टोटल 7.5 अंक जो है वो स्कोर किया था, 7.5 है ये अंक स्कोर किया था और ये खिताब जीता है। और उन्हें खिताब जीतने पर तीन हज़ार डॉलर की पुरस्कार राशि भी दी गई है। ये जो टूर्नामेंट हुआ था ये 12 से 13 जून के बीच में टूर्नामेंट हुआ था और इसे शतरंज क्लब सर्वे सर्वर पर आयोजित किया गया था, ठीक है। तो ये इन्फॉर्मेशन भी आप ध्यान रख सकते हैं, बाकी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकता है। ऑप्शन इसका आंसर है सी, ग्रैंड मास्टर शखियार मामेदिरोव इनका नाम है, जिन्होंने हाल ही में world stars Sharjah online international शतरंज चैंपियनशिप का खिताब जीता है। सो गाइस, चलती है अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। तो अगले क्वेश्चन में हमारे पास है वार्षिक विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक में भारत किस स्थान पर है? What place did India rank in the annual world competitiveness index? अब ये भी जितने भी इंडेक्स से रिलेटेड, रैंकिंग से रिलेटेड क्वेश्चंस होते हैं वो भी इंपॉर्टेंट होते हैं। सो जो इंडिया है वो 43 नंबर पर है। Option D is the right answer. Institute of management development ने हाल ही में एक सूचकांक जारी किया है, उसमें भारत जो है वो 43 नंबर पर है। अब अगर हम बात करें इसमें पहले नंबर पर कौन है, क्योंकि आपसे फर्स्ट पोजीशन भी पूछी जा सकती है, तो ध्यान रखना पहले नंबर पर जो है वो सिंगापुर है। इसके बाद अगर दूसरे नंबर की बात करें तो दूसरे नंबर पर डेनमार्क है, ठीक है। और तीसरे स्थान पर वैसे इसके बाद ज़्यादा पूछे नहीं जाते, डेनमार्क के बाद स्विट्ज़रलैंड, नीदरलैंड और हांगकांग, इसका मतलब जो है वो सीरियल है। लेकिन आपको फर्स्ट तो ध्यान रखना चाहिए because first ज़्यादातर पूछा जाता है। फर्स्ट थ्री ध्यान रख लीजिए, सिंगापुर, डेनमार्क, स्विट्ज़रलैंड एंड उसके बाद भारत की पोजीशन ध्यान रखें, भारत की पोजीशन जो है वो 43 नंबर पर है। सो याद रहेगा विश्व प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक में भारत का स्थान जो है वो विश्व में 43 नंबर पर है। Option D is the right answer. So next question की तरफ चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है किस शहर में स्थित डेक्कन डेवलपमेंट सोसाइटी ने प्रिंस अम्बर्ट, सॉरी अम्बर्ट नहीं है, प्रिंस एल्बर्ट है, इंग्लिश में आप देख सकते हैं, Albert second of Monaco foundation award जीता है। In which city is the Deccan Development Society won the Prince Albert second of Monaco foundation award? तो कौन सी सिटी ने जीता है इसके बारे में हमें बताना है। So option A is the right answer, Hyderabad ने इस अवार्ड को जीता है। ये 2020 के लिए दुनिया में सबसे प्रतिष्ठित पर्यावरण पुरस्कारों में से एक है, यानी जो अवार्ड दिया जाता है ये एनवायरनमेंट से रिलेटेड है। ये एक सम्मान दिया जाता है 2020 के लिए पृथ्वी पर प्रतीक सम्मान के उपलक्ष्य में मोनाको फाउंडेशन के उपाध्यक्ष जिनका नाम है ओलिवियर बेडेन के प्रिंस एल्बर्ट सेकेंड ने इसे जारी किया था। इसमें 40,000 यूरो यानी लगभग 35 लाख रुपए दिए गए थे, जिसको तो हैदराबाद को दिए गए थे क्योंकि हैदराबाद ने ये अवार्ड जो है वो जीता है। सो ध्यान रहेगा। देखिए गाइस, जितने क्वेश्चंस आपको बताए जाते हैं इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है, आप मिस बिल्कुल भी ना करें। अब अगर हैदराबाद की बात करें तो हैदराबाद जो राजधानी है वो तेलंगाना की है, ये याद रहेगा, तेलंगाना की राजधानी। अब तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है। अगर हम सीएम की बात करें तो सीएम का नाम है के चंद्रशेखर राव, चंद्रशेखर राव। देखिए गाइस, इंग्लिश और हिंदी में नाम सेम ही होता है, मैं इंग्लिश में लिखूँ हिंदी में बोलूँ, आपको समझ तो आ रहा है ना। के चंद्रशेखर राव और गवर्नमेंट का नाम है, गवर्नर का नाम है तमिलसई सौंदरराजन, ये तेलंगाना के गवर्नर हैं। सो राजधानी हैदराबाद थी, इसलिए हमने इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन भी ध्यान कर ली। So option A is the right answer. अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं तो अगले क्वेश्चन में हमसे फोर्थ क्वेश्चन में देखिए पूछा है, वर्ष 2019 में दुनिया भर में एफडीआई प्राप्तकर्ताओं की सूची में भारत जो है वो किस स्थान पर रहा है। ठीक है, भारत का हमें बताना है जो भारत दुनिया भर में भाई जो एफडीआई जो रेसिपेंट्स होते हैं, in the year 2019 India ranked in the list of FDI recipients world wide. तो भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो इस पोजीशन में भारत रहा है नाइन्थ नंबर पर। Option C is the right answer. संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन ने व्यापार और विकास पर एक विश्व निवेश रिपोर्ट 2020 जारी की है। इस रिपोर्ट के अनुसार, मतलब देखिए रिपोर्ट तो 2020 की है, लेकिन इस रिपोर्ट के अनुसार ये 2019 के अकॉर्डिंग दिया गया है कि जो भारत है वो एफडीआई का नौवां सबसे बड़ा प्राप्तकर्ता था। अगर हम बात करें, भारत ने 2018 में टोटल 42 बिलियन डॉलर जो है वो निवेश किए थे और उसके बाद 2019 में 42 से बढ़कर कितने हो गए? 51 बिलियन डॉलर हो गए। ठीक है, तो टोटल एशिया की अगर बात करें, देखिए तो दुनिया भर में नाइन्थ नंबर पर है भारत। ठीक है, लेकिन अगर आपसे मान लीजिए एशिया पूछा गया, एशिया में कौन से नंबर पे, एशिया कॉन्टिनेंट है, महाद्वीप है एक, तो एशिया में अगर पूछा गया तो एशिया में पाँचवें नंबर पर आता है और अगर दुनिया भर में पूछा जाएगा तो आप याद रखेंगे नौवें नंबर पर। ध्यान रहेगा, दोनों चीज़ें ध्यान रहेंगी। अगर पूरा दुनिया पूछा, दुनिया से पूछा तो नाइन्थ, और अगर एशिया में ही पूछा कि भाई एशिया में कौन से नंबर पर है तो पाँचवें नंबर पर। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। सो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देखिए अगला क्वेश्चन भी क्वेश्चन है हमारे पास, भारत में मनरेगा योजना के तहत सबसे अधिक रोजगार देने के मामले में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर रहा है? Which state top the terms of maximum employment in India under MNREGA scheme? ठीक है, तो ऑप्शन है इसका ए, उत्तर प्रदेश। तो उत्तर प्रदेश जो है वो सबसे टॉप पर रहा है मनरेगा में, जिसने सबसे ज़्यादा जो है वो एम्प्लॉयमेंट दिया है। अब अगर मैं यहाँ से आपको थोड़ी सी इसके बारे में बताती हूँ, मनरेगा के बारे में। ठीक है, देखिए पहले जो था, जब ये योजना शुरू की गई थी तब इसका नाम मनरेगा नहीं था, उस टाइम पे इसका नाम था सिर्फ NREGA, N R E G A, यानी full form national rural rural employment guarantee act. इसकी जो शुरुआत हुई थी ये 2 अक्टूबर 2005 में इसकी शुरुआत हुई थी। उस टाइम पे इस स्कीम का नाम जो था वो नरेगा था। ये स्कीम चलाई गई थी जो ग्रामीण क्षेत्र में व्यक्ति रहते हैं, देखिए वो रोजगार के लिए शहरों में पलायन करते जा रहे थे, तो उनके पलायन को रोकने के लिए उनको ग्रामीणों में ही रोजगार दिया जाए, ग्रामीण क्षेत्रों में उनको रोजगार दिया जाए, इसके लिए ये योजना शुरू करी गई थी 2 अक्टूबर 2005 में। उसके बाद इसका जो नाम मनरेगा पड़ा ये 2009 में पड़ा। ठीक है, 2009 में इसमें एम ये और एम जी और जोड़ दिया, यानी अब इसका नाम हो गया है Mahatma Gandhi employment guarantee act. याद रहेगा जब स्टार्टिंग में शुरू हुआ था तब सिर्फ नरेगा नाम था, यानी महात्मा गांधी इसमें बाद में ज्वाइंट हुआ था, महात्मा गांधी को ज्वाइन किया गया था इसमें दो, दो हज़ार नौ में, इसमें महात्मा गांधी ऐड करके इसका नाम हो गया था मनरेगा। सो ये प्लीज़ आप ज़रूर ध्यान रखें।
तो उत्तर प्रदेश ने, उत्तर प्रदेश द्वारा सबसे ज़्यादा जो है वो मनरेगा के तहत जो है वो रोजगार दिया जाने वाला उत्तर प्रदेश राज्य बन गया है। लगभग 57 लाख से अधिक श्रमिकों को जो है वो रोजगार उत्तर प्रदेश के द्वारा दिया गया है। अब उत्तर प्रदेश की बात हुई है तो फिर इसके बारे में जान लेते हैं। कैपिटल जो है उत्तर प्रदेश की वो लखनऊ है। सीएम का नाम है योगी आदित्यनाथ और गवर्नर का नाम है आनंदीबेन पटेल। ध्यान रहेगा ये सभी ध्यान देने। और इसके अलावा मैंने आपको एक और बात बताई थी कि आप उत्तर प्रदेश का एक नेशनल पार्क ज़रूर ध्यान रखें, उसका नाम है दुधवा नेशनल पार्क। इंग्लिश में भी देखिए नाम वही होता है, सो इंग्लिश और हिंदी में कोई डिफरेंस नहीं है, बस आप मैं जो बोल रही हूँ उसे थोड़ा सा ध्यान से सुने। दुधवा नेशनल पार्क एक नेशनल पार्क है उत्तर प्रदेश में जो फेमस है और यही पूछा जाता है बार बार एग्जाम में। So option A is the right answer. Next question is six question, Paschim Bengal सरकार ने कोविड नाइन्टीन महामारी में आईटी पेशेवरों लोगों के लिए किस नाम से नौकरी पोर्टल जो है वो लॉन्च किया है? By what name has the government of West Bengal launched a job portal for IT professionals in COVID-19? तो उन्होंने किस नाम से इस पोर्टल को लॉन्च किया है? So option A is the right answer. Karmabhoomi के नाम से इस पोर्टल को पश्चिम बंगाल की सरकार के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इस जो पोर्टल है इसका उपयोग करके जो भी आईटी प्रोफेशनल्स हैं वो अपनी कंपनियों से जुड़े रहने में सक्षम होंगे, बिकॉज इस टाइम जब कोविड नाइन्टीन जो क्राइसिस चल रहा है इस दौरान बहुत से आईटी जो वर्कर्स हैं उनकी नौकरी भी चली गई। अगर आपने न्यूज़ वगैरह सुनते ही होंगे आप तो, तो काफ़ी सारे वर्कर्स की नौकरी चली गई है। तो उन वर्कर्स को अपनी कंपनी से जुड़े रहने के लिए ये पोर्टल जो है वो शुरू किया गया है। ये वेब पोर्टल जो होगा वो आईटी कंपनियों के बीच, मतलब जो प्रोफेशनल्स हैं और जो उनकी कंपनी है उनके बीच एक ब्रिज का काम करेगा, ठीक है। So option A is the right answer. अब पश्चिम बंगाल की गवर्नमेंट ने इसको शुरू किया है तो अब पश्चिम बंगाल की बात ही कर लेते हैं। पश्चिम बंगाल की जो कैपिटल है वो कोलकाता है। पश्चिम बंगाल की सीएम का नाम है ममता बनर्जी और पश्चिम बंगाल के गवर्नर का नाम है जगदीप धनखड़। सो ये सब भी आप ज़रूर प्लीज़ ध्यान रखें। सो क्लियर हो रहा है ना गाइज आपको? अगर किसी क्वेश्चन में ना कोई डाउट लगे सो कमेंट आप कर सकते हैं। एंड अगर आपको वीडियो पसंद आए सो प्लीज़ अपना फीडबैक ज़रूर दें कि आपको वीडियो कैसी लग रही है, ठीक है। तो हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगले क्वेश्चन में हमसे पूछा है किस देश के प्रधानमंत्री, उनका नाम आपको यहाँ पर दिया गया है मुखमल्दकली अबुलगाजियेव। देखिए बहुत अटपटा सा नाम है बिकॉज हमारे देश की तरह तो नहीं है ना नाम, सो किसी बाहर की कंट्री के ही हैं ये प्राइम मिनिस्टर। इन्होंने अभी अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। विच कंट्रीज प्राइम मिनिस्टर, जिनका नाम आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं, has resigned from his post. ये बताना है कि कौन से देश के प्रधानमंत्री हैं। So option C is the right answer. Kyrgyzstan जो है, किर्गिस्तान देश है एक, किर्गिस्तान के ये प्राइम मिनिस्टर थे और उन्होंने अभी पद से अपना हाल ही में इस्तीफा दिया है। उन्होंने राष्ट्रीय रेडियो फ्रीक्वेंसी के असाइनमेंट में जो जांच चल रही थी उसका हवाला देते हुए अपना जो है वो इस्तीफा दे दिया है। अब भाई किर्गिस्तान देश की बात हुई है तो इसको छोड़े बिना तो हम रहेंगे नहीं। इसकी राजधानी मैं आराम से लिख रही हूँ क्योंकि ये अटपटे से नाम है, सो आप कंफ्यूज नहीं होना। राजधानी बिश्केक। अगर बात करें इसकी मुद्रा जो है वो किर्गिस्तानी सोम है, ठीक है, बस किर्गिस्तानी है, उसके बाद क्या लगाना है, सोम। प्राइम मिनिस्टर तो आपको पता ही चल गया, अब तो वैकेंट हो गई प्राइम मिनिस्टर की सीट। और राष्ट्रपति का नाम है सोरोन बाई जेनेबकोव। लिख देती हूँ एक बार यहाँ पर इरेज करके, सोरोन बाई, ठीक है, सोरोन बाई जे नेब कोव, ठीक है, ये जो है वो किर्गिस्तान के प्रेसिडेंट है। प्राइम मिनिस्टर की सीट अब वैकेंट हो गई है। So option C is the right answer. और ऐसे ही क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में बनते हैं, सो ध्यान रखिए क्वेश्चन के आंसर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन is, America के डेलावेयर के हॉकिंसन में हनुमान जी की कितनी फीट ऊंची प्रतिमा स्थापित की गई है? How many feet tall statue of Hanuman was installed in Hockinson Delaware USA? ये हुआ हॉकिंसन और जो डेलावेयर है यूएसए में जगह का नाम दिया जहाँ पे इस स्टैचू को जो है वो लगाया जा रहा है। अभी स्टैचू कितना बड़ा लंबा है हमें इसके बारे में बताना है। So option first is the right answer. Twenty five feet जो है वो इस स्टैचू की यानी इस प्रतिमा की ऊंचाई है, ये पूछा जा सकता है। और एक और बात है कि इसका जो वज़न है वो three hundred three sorry thirty thousand kilogram जो है वो इस पूरी प्रतिमा का जो है वो वज़न है। इस प्रतिमा को भारत के वारंगल जिले में तैयार किया जा रहा है। काले ग्रेफाइट के एक टुकड़े से ही इस प्रतिमा को मूर्तिकारों को लगभग एक साल लग गया इसको बनाने में, और इसका जो खर्च आया है बनाने का वो एक लाख डॉलर का आया है। इसे शिप के जरिए जो है वो अमेरिका में भेजा जाएगा और वहाँ पे इस प्रतिमा को स्थापित किया जाएगा। तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बन सकता है कि भाई ये कितने फीट ऊंची लंबी है, या फिर ये पूछा जा सकता है कि इस प्रतिमा को तैयार कहाँ किया जा रहा है। तो इस प्रतिमा को भारत के वारंगल जिले में तैयार किया जा रहा है, ठीक है। ये सब आप ज़रूर ध्यान रखें क्योंकि जितने क्वेश्चंस की मैं आपको इन्फॉर्मेशन देती हूँ वो सभी बहुत इंपॉर्टेंट बनेंगे एग्जाम की पर्पज़ से। नाइन क्वेश्चन में पूछा है, जून 2020 में किस राज्य के कृषि मंत्री ने राज्य विधानसभा में 2020-21 के लिए कृषि बजट पेश किया है? The agriculture minister of which state introduced agriculture budget for 2021 in the state assembly in June 2020? So option C is the right answer. Andhra Pradesh के गवर्नमेंट, आंध्र प्रदेश के कृषि मंत्री के द्वारा जो है वो इस बजट को पेश किया गया है। आंध्र प्रदेश के कृषि मंत्री का नाम है कुरासाला, लिख रही हूँ मैं, कुरासला कन्ना बाबू, ठीक है, अटपटे से नाम तो होते ही हैं अलग से स्टेट के, तो ध्यान रखें। ये आंध्र प्रदेश के कृषि मंत्री और उन्होंने अभी हाल ही में मतलब 16 जून को इन्होंने बजट जो है वो पेश किया था। इस बजट में ऋतु भरोसा पीएम किसान योजना के लिए कुछ करोड़ रुपए जो है वो आवंटित किए गए थे। तो इस योजना के बारे में भी पूछ सकते हैं भाई, ये ऋतु भरोसा जो योजना है वो कौन से राज्य के द्वारा इस, इसको पेश किया गया था बजट में? सो आंध्र प्रदेश के द्वारा इसे पेश किया गया था। तो देखिए क्वेश्चन में कुछ भी पूछ सकते हैं, लेकिन आपको अपनी तरफ से कुछ भी नहीं छोड़ना है, ठीक है। आप जितना हो सके उतना प्रिपेयर रहें एग्जाम के लिए। अब देखिए अगर हम बात करें यहाँ पे आंध्र प्रदेश की बात हुई है, तो आंध्र प्रदेश को भी बिना छोड़े तो हम रहेंगे नहीं, ठीक है। जान लेते हैं इसके बारे में भी। आंध्र प्रदेश की कैपिटल जो है वो अमरावती है। आंध्र प्रदेश के सीएम का नाम है वाई एस जगनमोहन रेड्डी और गवर्नर का नाम है विश्वभूषण हरिचंदन। सो ध्यान रहेगा, इस क्वेश्चन का आंसर है option number C. Next question is, this is the last question of our video. Ten question में हमसे पूछा है कर्नाटक सरकार ने किस दिन को मास्क दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। The Karnataka government has decided to observe which day as mask day. So option इसका देखिए इसका आंसर है एटीन्थ ऑफ जून, यानी option number B is the right answer. Karnataka सरकार ने 18 जून को मास्क दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। अब इस दिवस को मनाने का उद्देश्य क्या है? देखिए जो मास्क है, जो सैनिटाइज़र का उपयोग करना है, साबुन से हाथ धोना और अन्य लोगों से सामाजिक दूरी बनाए रखने के बारे में सभी में जागरूकता फैलाने के लिए इस दिवस को जो है वो 18 जून को मनाने का निर्णय लिया गया है, ताकि क्या कर सके भाई, ये लोगों को जो है वो जागरूक कर सकें कि आपको कोविड के जो महामारी के चलते क्या क्या चीज़ें सावधानी बरतनी चाहिए, इससे लोगों में जागरूकता पैदा होगी और वो इस चीज़ का ध्यान रखेंगे। So option B is the right answer. So देखिए गाइस, ये this is the last question. अब इसमें कर्नाटक के बारे में बात हुई तो इसके बारे में भी मैं आपको बता ही देती हूँ फटाफट से। कर्नाटक की राजधानी जो है वो बेंगलुरु है। कर्नाटक के सीएम का नाम है बी एस येदियुरप्पा और गवर्नर का नाम है बजू भाई बाला, ठीक है। सो, अब हम चलते हैं आज के क्वेश्चन पे, जिसका आंसर प्लीज़ सभी लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर करें। द क्वेश्चन इज़, अमेरिकी सैन्य अकादमी में स्नातक लेने वाली पहली सिख महिला कौन बनी है? ऑप्शंस आपके सामने हैं, आप सभी इसको क्वेश्चन को देखें ज़रूर। एंड हम चलते हैं अपनी लास्ट वीडियो के क्वेश्चन पे, जिसका आंसर मैं आपको बता देती हूँ। सो गाइस देखिए लास्ट वीडियो में क्वेश्चन पूछा था कि मध्य रेलवे जोन ने स्क्रीनिंग निगरानी को तेज करने के लिए किस नाम से रोबोट को लॉन्च किया है। So option D is the right answer, captain Arjun नाम से रोबोट को लॉन्च किया गया है। ये रोबोट काम करेगा, सभी लोगों की थर्मल स्क्रीनिंग करेगा, यानी जो बॉडी टेम्परेचर है उसको रिकॉर्ड करने के लिए इस रोबोट को जो है वो रेलवे जोन ने लॉन्च किया है।
So guys video is over and अगर आपको video पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। सो कॉम्पिटेटिव एग्जाम के लिए और लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल से ज़रूर जुड़ें logic pathshala से। And guys please subscribe my channel. So मिलते हैं नेक्स्ट video में। Take care, good bye, all the best for your success, bye bye.